हेलो एव्रिवान अगर आपको ये सी होम रेमेडी की दलास में हैं अपने स्किन के लिए कुछ ऐसा देख रहे हैं जो फेसियल हेयर को पर्मानेंटली खतम ही कर दे दुबारा से बालों की ग्रोथ ना है वैसे फेसियल हेयर को हटाने के लिए तरह तरह का हम उपाई करते हैं बहुत सारा टीटमेंट करते हैं होम रेमेडी का यूज करते हैं लेकिन काम नहीं करता है बाल हट जाता है लेकिन दुबारा से उसकी ग्रोथ आ जाती है तो आज हम उसके ग्रोथ पे काम करने वाले हैं फेसियल हेयर को पूरी तरह से स्टॉप कर देगा बालों को जड़ से क्लेन करके दुबारा से बाल आने नहीं देगा वहाँ पे आज के इस वीडियो में आप लों के साथ एक ऐसी होम रेमडी सेयर कर रहे हूं जो की आपके फेस के अंचा हैं बालों को साफ भी करेगा उसके ग्रोथ को भी रोकेगा हम जादे बाते नहीं करते चलिए चलते हैं कि कि तरीके से बनाना है अगर आप शच में नेचुरल तरीके से फेषियल लेहर को हमेशा के लिए खतम करना चाहते हैं तो आज के वीडियो आपके लिए है इस रेमडी को बनाते समय कुछ बातों का धयान देना है अगर आप येख नहीं करेगा बएडियो को लाष्ट बहुत अच्छी आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है सबसे पाले हमें एक पतीला लेना है और इसमें हम आधा ग्लास पानी डाले हैं गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दीजिएगा और आधा ग्लास पानी में हम एक चम्मच भर के डाले हैं चीनी जिसका कि हम लोग चाय बनाने में यूज करते हैं नार्मल चीनी जो आपके किचन में होगा उसमें से ले ली जिएगा और इसमें आपको एक चम्मच भर के एट कर देना है सहद जो कि यह सहद ही था बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि यह क्या था तो फ्रेंड यह सहद ही था सारा उपाय कर लेते हैं facial hair को हटाने के लिए लेकिन और काम नहीं करता है और जो लोग अपने face पे थ्रेडिंग के थ्रू बालों को साफ कर चुकी है दुबारा से जो बाल आता है उसका जड़ काफी जादे मजबूत होता है उस पर भी यह काम करने वाला है बालों को खीच भी लेकर आता है जो कि हर एक महिला चाहती है अब इसमें हम चुटकी भर क्या एट किये हैं आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि यह क्या है इसे बताने से पहले आप लोग से छोटा सारी क्वेस्ट कर रहे हूं कि अगर यह वीडियो थोड़ा सा भी आप लोग को helpful लगे तो प्लेज वीडियो को जादा से जादा से शेयर करिए आगे बढ़ाईए इसमें हम जो चुटकी भर एट किये थे फ्रेंड ओ है गेहूं का आटा बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि चुटकी भर गेहूं का आटा तो जी हाँ इस तरह का घरलू रेमडिय कहीं भी आप इसका रिजल्ट आपको 100-100% मिलेगा जी हाँ आपको जो रिजल्ट मिलेगा आप पारलर जाना छोड़ देंगी जो आप लोग जाकर फेस पे थ्रेडिंग कराते हैं न वो इसकीन के लिए बहुत जादे नुकसान दे होता है और आज से अगर आप बंद नहीं किये तो आने लेले टाइम में आप बहुत जादे पस्ताएंगी मैं ऐसा क्यों बोल लाई हूнул देखिए हो हमारे स्कीन को बहुत जादे नुकसान करता है इसकीन लूज भी करता है और फेसेल हेर जो आता है उसका जड़ितना जादे मच्बूत हो जाता है कि फिर उसपे कुछ भी काम ही नहीं करता है तो इसमें हम चुटकी भर गेहूं का आटा डाले थे और डाल कर इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है गैस का फ्लेम आपको कम कर देना है लेकिन फिलहाल अभी यह बन गया है हम गैस का फ्लेम बंद कर दिये हैं इसी इस्टेप पे बंद कर दीजिएगा जब यह थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा अभी पूरी तरह से ठंडा तो नहीं हुआ है लेकिन अभी यह हलका सा गरम है तो थोड़ा सा आप लोगों को इस तरह से लग रहा होगा अब इसमें हम और क्या मिक्स करेंगे वीडियो पर बने रहिएगा एक एक इस टेप में आप ल कर लेते हैं कि यह काम नहीं करता है तो आप लोग को मैं बुलाने नहीं जाती हूं कि आप आईए मेरे वीडियो को देखिए आप लोग की मर्जी आप लोग देखिए आप लोग को मैं नेवता नहीं देने जाती हूं पर गलत कमेंट आप लोग मेरे वीडियो पर ना किया क करें ठीक है मुझे बहुत ज्यादे खराब लगता है इसमें हम एट कर रहे हैं फ्रेंट पांच से च्छै बुंद नीबू का रस नीबू का रस इसमें डालीएगा जरूर एक क्या काम करेगा इसकीन को सॉप्ट बनाएगा और फेसियल हेयर हटाने के बाद इसकीन आपका ड् हो गया है अगर आपकी स्किन को सूट करता हो तो इसमें ठोड़ा सा फिटकरी भी डाल सकती है फेसियल हेयर की ग्रोथ बहुत ज्यादे है लेकिन हलका पहुलका बालों की ग्रोथ है सिर्फ रोवा है फेस पे तो फिटकरी मत डालिएगा आप इसी तरीके से इसे लगाईए सबसे अलग और चेहरे को खुबसूरत बनाए रखने के लिए हम मांगे समागे टीटमेंट कराते हैं तो कुछ टाइम फेस पे ग्लो भी रहता है लेकिन जो इसकी ग्रोथ आती है वह बहुत जादे खराब लगता है कोई भी नहीं चाहता है कि दुबारा से बाल आए लेकिन इसकी ग्रोथ इतना जल्द हो जाती है कि देखने में बहुत जादे खराब लगता है तो ऐसे में अगर आप इसे पर्मनेंटली क्लीन करना चाहती है तो इस तरह का घरेलू रेमडी आज से ही आप लगाना सुरू करिए अब इसे क्लीन कैसे करना है तो देखिए इसे लगा आप करने करें सकते हैं काफी सारा बालえ निकार दिया है लेकिन बहुत अच्छा काम करता है आप लोग शाथ करल नहीं होगा लेकिन बालों की घरोथ बहुत जादे है तो एक बार में काफी सारा बाले हटा देगा तो इस तरीके से लगा कर अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा जिस तरीके से पार्लर में बैक्स होता है ना सेम हो ही प्रोसेस रहेगा इस रैमेडी के थ्रू अपर लिप्स के बाल को आप दो मिनट में क्लीन कर सकती है इसे बना कर आप कोई भी कांच के खाली डिबी में भर करके रख लिजीगा और जब भी आपको लगाना हो कहीं आना है और अचानख आपको पारलर जाने का टाइम नहीं और अपर लिप्प हल्का हफूल का बाल दिख राहे तो इसे हल्का सा गरम करिए लगाइए clean करिए और फिर आपको जहाना बहुत अच्छा एक काम करता है इसका रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा फिर आप लोग इसे यूज करना शुरू कर देंगी एक बार लगा लिए तो फिर आप इसकी दिवानी हो जाएंगी तो इस तरीके से अच्छे से जहां का बाल आप साफ करना चाती हैं बैक्स नहीं दिख रहा होगा लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है मैं खुद इसे यूज करती हूँ बात और आप लोग से मैं बताना चाती हूँ आप लोग का बहुत सारा कमेंट आता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि कमेंट करते हैं कि आपका होम रेमेडिज का पर में काम नहीं करेगा उसके लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा थोड़ा सा पेसेंस रखना पड़ेगा जो कि आप लोग के पास नहीं है बस आप लोग वीडियो देखकर जज कर लेते हैं कि ये काम नहीं करता है ऐसे है वैसे है तो प्लीज किसी के वीडियो पर ऐसा कमेंट ना करें कि यह काम करता है कि नहीं करता है वीडियो देकर आप लोग जज नहीं कर सकते हैं जब उसे लगाएंगे नहीं रिजल्ट मिलता है तब कमेंट किया करें आप लोग पर सिर्फ वीडियो देकर जज ना करें कि यह काम नहीं करता है आई होप आप लोग को रेमडी बनाने का तरीका पसंद आया होगा इस वीडियो को जादा से जादा अपने फैमली में अपने दोस्तों में सेयर करिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर लीजिएगा चैनल पनी हुए मुझे पाली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई